खबर भोपाल से है भोपाल में बीजेपी कारियाला में साथ सपता तक चलने बाले राश्टी स्तर के प्रशिक्षण की आज से शुर्बात हो गई है जा मुख्यमंत्री शिवराज सिंग चोहान ने इस प्रशिक्षण वर्ब में वर्च्वली माध्यम से कारिकरताओं को प्रशिक्षित किया प्रशिक्षण को लेकर बीजेपी प्रदेश अध्यक्ष बीडी शर्मा का बयान भी सामने आया है और हुने कहा है कि आज से बीजेपी कारिकरताओं का रश्टी स्तर का प्रशिक्षण शुरू हुआ है और कल यानिकी 21 जून से महा वेक्सिनेशन का अभ्यान शुरू होगा और इस अभ्यान के लिए 7000 सेंटर पर एक दिन में 10 लाग वेक्सिनेशन का लक्ष रखा गया है बीजेपी के कारिकरता हेल्प डेक्स लगाकर वेक्सिनेशन सेंटर पर काम करेंगे 21 जून को होने वाले योग दिवस को लेकर भी हर एक मंडल में दो जगहों पर कारिक्रम होंगे दिपाख शुबस तो अमारे सब्वादाता इस खबर पर सीधे हमारे साथ जूड़ रही है और मुक्यमंत्री शिवराद सिंग चोहान खुद कारिकरताओं से वर्च्वली माध्यम से बताए जारा कि जुड़ेंगे कारिकरताओं को प्रशिक्षित करेंगे क्या खबर क्या जानकारी क्या डेटेल्स आपके पास और जादा जी जससे हम देख सकते हैं कि बीजेपी के बात की जाए तो प्रशिक्षिक्षन ने पर कारताओं से जुड़ेंगे ग्रेश एक्वोथ का लिए जो हुए उसके बारे में जानकारी डीजा सके। जाएगा जिसके लिए बीजेपी के सभी बाद की जब भली विधायकों की बात करें या पिर जो भी रिऑ काजा रोज़ान है वो भी देखने को मिल सके तो इन सारे विश्यों को लेकर अब जो कारे करता हैं उन्हें प्रशिक्षित करने का काम बीजेपी के दौरा किया जाएगा जी बिल्कुल ये प्रशिक्षिक्षन दिया जाएगा और जाये तोर पर और योग दिवस को लेकर जो एक महा वेक्सिनेशन अभ्यान की जो बात कही जारी थी मद्द प्रदेश में बिल्कुल नस्दीक है एक दिन का समय बचा हुआ है कितने सेंटर्स दीपा महां पर बनाए गये हैं किस तरह से ये महा वेक्सिनेशन अभ्यान की कल शुरुबात होगी और खास तोर पर योग दिवस के दिन क्या प्रदेश में क जी निश्य तोर पर जिस तरह से अगर मैं बात करूँ कल से एक महा अभ्यान जो है उसकी शुरुबात बीजीपी में होने जारी है कहा जाए कि पुरे प्रदेश भर में तक्रीबन साथ हजार सेंटर्स बनाए गये हैं वैक्सिनेशन सेंटर्स जहां पर करोना का महा अभ्य जाने के लिए प्रेदित करने के लिए तरह तरह के इनाम जो हैं वो भी रखे गये हैं जिसके अंदर कई जगाओं पर जो कहाँ की चीज़ें यानि कि खाने के दुकानों के मैं बात कर लूँ या फिर मोबाइल शॉप्स की क्यों ना बात करें सभी जगाओं से अलग- परज़ें विए जो है करें लेकर कि देखने की क्या है विडेश करें को लेकर कई निकल कर सामने आई कई लोगों ने यह भी कहा कि योग करने से जो काज़ा और यह ठीक होता तो इस तरह की बाते भी सामने आई हैं तो निश्चे तोर पर कल भी जिस तरह से प्रदेश अदक्ष पीडी शर्मा है और सीम शिवरासिंग चौहान जो है खुद मौजूद रहेंगे अपने मौजूदगी में वर्चुली इस एक प्रोग्राम का आज़ून किया ज सकते हैं तो उतरे लोगे खटाओं के जो वर्चुली योग करेंगे और सभी को से जोड़ने का प्रयास करेंगे जी बहुत-बहुत धन्यबाद दिपास तमाम जानकारी के लिए तो 21 जून का जो दिन है इसको लेकर अब तैयारिया मध्यप्रदेश में की गई हैं और साथ साथ आपको बता दें कि महा वैक्सिनेशन जो अभ्यान है उसको किस तरह से आगे बढ़ाए जागा वैक्सिनेशन सेंटर्स बनाएगे हैं लोगों को जादा जागरू किया जा रहा है कि आगे आकर वैक्सीन लगवाएं और इसलिए अब ये कारिकरम की शुरुबात भी महा वैक्सिनेशन अभ्यान जोसकी बात हम कर रहे हैं आगे बढ़ते हैं खबर भूपाल से भूपाल में मध्यप्रदेश के मुख्यमंतरी शिवराज सिंग चोहान ने कोरोना महामारी को लेकर कहा है कि अभी कोरोना का संकट खत्म नहीं हुआ है इसलिए तीसरी लहर अपन की सुमभार के दिन से हम अधिप्रदेश में महा वैक्सिनेशन अभ्यान चलाएंगे इस अभ्यान में दस लाख लोगों को टीका लगाया जाएगा साथी सियम शिवराज ने अपील करते वे कहा है कि सवी समाद सेवक समाद सेवी सस्ताएं टीका करन अभ्यान में आगे आक कर इसको सफल बनाएं से योग डिवस अंतरराश्टी योग डिवस के दिन से वैक्सिनेशन महा अव्यान मध़प्रदेश में प्रारम होगा साथ हजार सेंटर बनाए गए उन साथ हजार सेंटर पर कॉसिशी ये रहेगी कि कल ही हम दस लाख से जादा लोगों को वैक्सिन लगा सके मत्रदेश के मुख्यमंत्री शिवराज सिंग चोहान कल 21 जून को दत्या आएंगे मुख्यमंत्री शिवराज सिंग चोहान कजबा उनाव पहुंचकर 10 करोड की लागत से पहुझ नदी पर बनने वाले पूल का भूमी पूजन करेंगे मुक्यमंत्री शिवराज सिंग चोहान के गाउं पाराश चरी पहुंचकर वैक्सिनेशन महाभ्यान का शुबारम भी करेंगे शिवराज चोहान देवी तांतरिक शक्तिपीट मा पीतामबरा मंदिर भी पहुंचे इस दोरान सियम शिवराज के साथ ग्रहमंत्री डॉक्टर न दरुत्तम मिश्रा गाउं पाराश्वरी पहुंचे और मुक्यमंत्री के आगमन को लेकर बनाई जारी व्यवस्ताओं को लेकर दिश्या नर्देश कारिकलताओं को दिए व्यवस्ताओं का जाइजा लेते वे प्रदेश के ग्रह मंत्री ने वैक्सिनेशन महाभियान के संबं थी ने तीस विद्धि लाइनो यह वर्करस वानते वो ने समानित भी किया तो विद्धि लाइन मैं तीस जिनको समानित किया फ्रंट-लाइन वरकर्स ही मानते वे डॉक्टर नरुत्तम मिश्णा ने और साथी साथ किस तरह से वेक्सिनेशन का जो महाभ्यान शुरू होगा कर वहाँ पर क्या तैयारिया हैं इसे लेकर पूरी जो वेवस्ता हैं उसका वहाँ पर जाइजा लिया और पूर जान का लिए कि लिए और वैक्सीन होगी जो हमारे मन में उपजी तीसरी लहर की अक्या का संखाओं से बाहर निका लेगा और इसलिए मेरी आम जन से हाज जोड़की प्रातना के वैक्सीन के लिए सब को प्रेरिट करें भ्रम फैलाने वालों को भी अगान खबरों के निश्पक्ष विस्लेशन के लिए सब्सक्राइब करें जनकन्तर टीवी एड़ प्रेस दा बेल आइकन नेवर मिस एनी अपडेट